Hello and welcome to Great Online Academy. मेरा नाम है रविंद्र। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे four Ps of marketing mix. Marketing mix एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप लोग मार्केटिंग को समझना चाहते हैं तो आप लोग को ये समझना पड़ेगा कि कोई भी कंपनी किसी प्रोडक्ट को बनाते वक्त सबसे पहली जो स्ट्रेटजी फॉलो करती है वो होती है marketing mix. Marketing mix define करने के बाद ही कंपनी हमेशा अपनी सेलिंग स्ट्रेटजी बनाएगी, या और जो मार्केटिंग स्ट्रेटजी कंपनीज बनाती हैं वो Marketing Mix डिफाइन होने के बाद ही बनाती हैं। तो सबसे पहली जो ज़रूरत होती है किसी भी कंपनी की वो होती है Marketing Mix के जितने भी हमारे टाइप्स हैं, जो फोर पीस है या आज के समय में एट पीस आ गए हैं, इन सभी को सबसे पहले कंपनीज डिफाइन करती है, उसी के हिसाब से अपने प्रोडक्ट सारी चीज़ों को पहले से निर्धारित करके रखती है। ये सारा प्रोसेस कंपनी इसीलिए करती है क्योंकि इनिशियलाइजेशन जो होता है अपने प्रोडक्ट का मार्केट में लाने के लिए Marketing Mix के फोर पीस को डिफाइन करना जरूरी होता है। इसके बाद हम लोग समझेंगे Marketing Orientation क्या होता है, Marketing Orientation का Marketing Mix से किस तरह का रिलेशन है, इसको हम लोग जानेंगे। फिर हम लोग Human Development Report को समझेंगे। यूएनडीपी जो Human Development Report निकालता है, हर साल दिसंबर के एंड में Human Development Report निकाली जाती है। 2020 का डाटा जो आया था वो किस तरीके का है और इससे हम लोग क्या चीज़ें सीख सकते हैं और आगे हम लोग को क्या अचीव करना है, इन सभी चीज़ों को हम लोग समझेंगे। इसके बाद हम लोग जानेंगे इंडिया में Poverty किस तरीके से काम कर रही है। जो भी हमारा गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है वो Poverty के लिए किस तरीके के पैरामीटर्स को सेट करता है और किस इंसान को गरीब माना जाता है देश में और किसको गरीब नहीं माना जाता है। रूरल और अर्बन इन दोनों में गरीबी की डिफिनेशन किस तरीके से चेंज हो जाती है, इन सभी बातों को इस इकोनॉमिक्स और मार्केटिंग के लेक्चर में हम लोग समझेंगे। ये लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे बच्चे मुझसे कई बार पूछते रहते हैं कि सर मार्केटिंग समझ में नहीं आता है, मार्केटिंग मुझे टफ लगता है। तो बच्चों, मार्केटिंग एक सबसे आसान सब्जेक्ट है। अगर आप सीआरएम से कंपेयर करें या एचआईआरडी से कंपेयर करें, अगर इन सभी से मार्केटिंग का हम लोग कंपैरिजन करते हैं तो मार्केटिंग से आसान कोई भी आपके लिए सिलेबस में नहीं है। सबसे आसान सब्जेक्ट है ये। इसमें जो चीज़ें मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वही चीज़ें सेम टू सेम आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगी। कोई भी क्वेश्चन आपको इसके बाहर नहीं मिलेगा। मेरे लेक्चर की एक एक पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि क्या ये लेक्चर सफिशिएंट है एग्जाम्स के लिए, तो बिल्कुल बच्चों, जो आप लोग को पढ़ाया जा रहा है वो इसी हिसाब से पढ़ाया जा रहा है कि आप लोग फुल मार्क्स गेन कर सकें। हम लोग ऐसी चीज़ें ही आपको रिसर्च करके और फिल्टर करके लाते हैं, एकदम वैसी चीज़ें आपको पढ़ाई जाती है जिससे आपका टाइम भी कम लगे और आपको कॉन्सेप्ट एक्चुअली में क्या है मार्केटिंग का और इकोनॉमिक्स का वो समझ में आ सके। और क्वेश्चन सारे के सारे इतने ही कॉन्सेप्ट से बनेंगे, आपको एक एक टॉपिक को बहुत ही ध्यान से पढ़ते हुए चलना है।
आप लोग इस बातों को ध्यान रखिए कि कोई भी लेक्चर जब हम लोग बनाते हैं तो उसमें फुल रिसर्च करके ही आप लोग के लिए टॉपिक्स लाई जाती है। तो जो भी टॉपिक्स आप लोग को दी जा रही है, आप लोग बिल्कुल ध्यान से पढ़ के एग्जाम्स में अच्छे नंबर लाने की कोशिश करेंगे और अच्छे से पढ़ के जाएंगे तो फुल मार्क्स लेके आप लोग आएंगे। तो चलिए बच्चों, एक एक करके इन सभी टॉपिक्स को हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। चलिए तो अब हम लोग समझते हैं कि four P's of marketing mix क्या है। देखिए, Marketing Mix एक कॉन्सेप्ट है जो हर एक कंपनी इस्तेमाल करती है जब वो अपने प्रोडक्ट के बारे में इनिशियली कोई भी स्ट्रेटजी बनाती है। अगर कोई भी स्ट्रेटजी मार्केटिंग स्ट्रेटजी में हमको बनानी है तो सबसे पहले हमको ये पता होना चाहिए कि उसके फोर पीस क्या हैं। तो सबसे पहली स्ट्रेटजी क्या हो जाती है, फोर पीस। फोर पीस का जो मॉडल है ये दिया था ई जेरोम मैकॉर्थी ने। इनका नाम आप लोग याद रखिए, ई जेरोम मैकॉर्थी फाउंडर है Marketing Mix के। 1960 में इस कॉन्सेप्ट को दिया गया था जब कोई भी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज अगर फोर पीस का इस्तेमाल करती है तो वो अपने प्रोडक्ट को इजीली मार्केट में सेल कर सकती है, प्लस उसके साथ जो भी प्रॉफिट उसको चाहिए वो इजीली निकाल सकती है अगर उस फोर पीस में उसने बहुत ही अच्छे तरीके से काम किया हो। अगर अपनी स्ट्रेटजीज जो भी वो मार्केटिंग के लिए बना रही है उसमें उसके जो फोर पीस हैं वो उसके फोर पिलर्स हैं। ये फोर पीस किसी भी कंपनी के प्रोडक्ट को हाई अचीवमेंट तक लेके जा सकते हैं। जब भी कंपनी इस तरह की स्ट्रेटजी बनाएगी तो स्टार्टिंग उसकी फोर पीस के एक एक कॉन्सेप्ट को डिफाइन करने से होती है। लास्ट में कंपनी सारे जो डिफिनीशंस हैं, अपने प्राइस की डिफिनीशन जो उसकी स्ट्रेटजी उसने बनाई, प्लस उसके प्रमोशन की जो भी स्ट्रेटजी बनाई, प्लेस जहां पे प्रोडक्ट को बेचना है और प्रोडक्ट किस तरीके से बनाना है, इन सारे स्ट्रेटजी को मिक्स कर देती है और एक फाइनल स्ट्रेटजी बनाती है जिसको हम लोग कहते हैं Marketing Mix. Marketing Mix एक फाइनल स्ट्रेटजी होती है जिसमें सारी जो स्ट्रेटजीज होती हैं वो आपस में रिलेटेड होती हैं। अगर हम प्राइस की स्ट्रेटजी बना रहे हैं तो उस वक्त हम लोग ये सोचते हैं कि जो हम लोग प्रोडक्ट बनाने वाले हैं क्या इतने प्राइस में हम लोग अच्छा प्रोडक्ट बना पाएंगे। प्लस इसी तरह हम लोग सोचते हैं कि जिस प्लेस पे हमको अपना प्रोडक्ट बेचना है, सपोज हमको किसी गांव में अपने प्रोडक्ट को बेचना है जहां पे लोअर इनकम ग्रुप के लोग रहते हैं, तो अगर वहां पे हम लोग हायर इनकम की ग्रुप के हिसाब से अगर हम लोग प्राइस सेट कर दें, अगर हम लोग हाई कॉस्ट सेट करें तो हमको कोई भी बायर नहीं मिलेगा। अगर हम लोग को हाई पॉश इलाके में जहाँ पे हायर इनकम वाले लोग रहते हैं वहाँ पे हम बहुत ही चीप टाइप का प्रोडक्ट अगर हम लोग बेचें तो वहाँ के लोग यही सोचते हैं कि इसकी क्वालिटी बिल्कुल भी अच्छी नहीं होगी, तभी ये प्रोडक्ट इतना सस्ता है। तो ये सारी चीज़ें मार्केटिंग करते वक्त कंपनीज एक साथ मिक्स करके एक साथ डिफाइन करती हैं ताकि उनका जो प्रॉपर डिफिनीशन है अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए वो लोग उसको सेट कर सकें। तो इसी तरीके से एक एक जो हमारी सिस्टम है प्राइस की, प्रोडक्ट की, प्रमोशन की, प्लेस की, ये एक दूसरे को देखते हुए बनाई जाती हैं। जब प्रमोशन की स्ट्रेटजी बनानी होगी तो कंपनी ये देखेगी कि हमारे प्राइस में हम इतना प्रमोशन कर सकते हैं कि नहीं, जो भी हमारा प्रॉफिट आ रहा है उसमें हमको इतना प्रमोशन में निकालना है, तो क्या हमको इस तरह की स्ट्रेटजी बनानी चाहिए। या हम अगर किस प्लेस पे अपने प्रोडक्ट को बेचना चाहते हैं, सपोज हम गांव में प्रोडक्ट को बेचना चाहते हैं, तो गांव में जिस तरीके के रीति रिवाज या जो लोग फेमस होंगे उनका उनसे एडवर्टाइजमेंट कराने की कोशिश करेंगे या उनका नाम लेके प्रोडक्ट बेचेंगे। तो ये सारी चीज़ें क्या होती है, आपस में एक दूसरे को देख के बनाई जाएंगी। इसीलिए इसको हम लोग एक साथ डिफाइन करेंगे और इसको कहते हैं four P's of marketing mix. Four P's जो मॉडल है ये मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज के लिए सबसे अच्छे तरीके से काम करता है। बट जो हमारा सर्विस सेक्टर होता है वहाँ पे एट पीस मॉडल इस वक्त आ चुका है। नाइनटीन एटीज़ में सेवन पी मॉडल लाया गया था और आज के समय में जो भी सर्विस सेक्टर की कंपनीज हैं वो एट पी मॉडल का इस्तेमाल करती हैं। जो हमारे फोर पीस हैं वो इसमें इंक्लूड होते हैं और एट पीस के जो बाकी फोर पीस हैं वो होते हैं packaging, positioning, people and politics. Four P's model के तरह एक फोर सी मॉडल भी है जो मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि फोर सी और फोर पी मॉडल का जो कंपैरिजन हम लोग किस तरीके से कर सकते हैं और फोर सी मॉडल को किसने दिया था, ये सारी चीज़ें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज हम लोग फोर पी मॉडल के एक एक जो हमारे पीस हैं उसको समझने की कोशिश करेंगे, कोई भी कंपनी किस तरीके से अपने एक एक पीस को डिफाइन करती है और लास्ट में इन सारे जो स्ट्रेटजीज हैं उनको मिक्स करके अपनी Marketing Mix स्ट्रेटजी को बनाती है। तो सबसे पहली जो हमारी पी है वो है प्राइस। देखिए, कोई भी कंपनी जब भी अपना प्राइस सेट करेगी तो वो ऐसे प्राइस को सेट करना चाहती है जिससे उसका जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है सबसे पहले तो वो निकल जाए। जो भी उसको प्रोडक्शन में कॉस्ट होता है वो तो निकलना ज़रूरी है। अगर हम कोई पेन बनाते हैं और उसको अगर हम पाँच रुपये में बेच रहे हैं और अगर हमारा दो रुपये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ रहा है तब तो सही है, बट अगर हमारा छः रुपये आता है और हम उसको छः रुपये में ही बेचें तो हमारा कोई भी प्रॉफिट नहीं होगा। तो सबसे पहले कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को कंपनी देखती है, जो हम प्रोडक्ट बनाने वाले हैं उसका कितना कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आएगा, उसके हिसाब से हम लोग सबसे पहले अपने प्राइस को सेट करने की कोशिश करेंगे।
प्लस किस तरीके के सेगमेंट को हम लोग टारगेट करना चाहते हैं। जो हमारा प्राइस है वो हायर इनकम ग्रुप के लिए हम लोग को रखना है, वो जो हमारा प्रोडक्ट है वो किस तरीके के लोग पसंद करेंगे, किस तरीके के लोग उसको खरीदेंगे, उसके अकॉर्डिंग हम लोग अपने प्राइस को सेट कर सकते हैं। सपोज कहीं पे बहुत ज़्यादा कंपटीशन है और हमको लोअर इनकम ग्रुप में चीज़ों को बेचना है तो हम अपना 100-200 रुपये हमको घटाना पड़ेगा। बट अगर हम हायर इनकम ग्रुप के लोगों को बेच रहे हैं तो हमें 100-200 रुपये की टेंशन वहाँ पे लेने की ज़रूरत नहीं होती है। वहाँ पे लोग ईजिली हमारे प्रोडक्ट को खरीद लेते हैं और 100-200 रुपये जो हमारे लॉस हो सकते थे वो हमारे बच जाते हैं। इसी तरीके से कोई भी जो मार्केट है वहाँ पे पे करने की कितनी क्षमता है, लोगों के पास अगर पैसा नहीं है तो वो कैसे लोगों को हम बेच सकते हैं जिनके पास पैसा ही नहीं है। तो सबसे पहले हमको ये देखना पड़ेगा कि जिस मार्केट में अपने हम प्रोडक्ट को उतारने वाले हैं, क्या उस मार्केट में हर एक इंसान के पास इतनी क्षमता है कि हमारा प्रोडक्ट खरीद सके। इन सभी चीज़ों को देख के हम लोग अपने प्राइस को सेट करेंगे। इसी तरीके से हम लोग प्रोडक्ट बनाते हैं तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हमारा जो मिनिमम लेवल ऑफ परफॉर्मेंस है, जैसे हमने कोई एलईडी बल्ब बनाया तो एलईडी बल्ब की मिनिमम लेवल ऑफ परफॉर्मेंस क्या है, ये इसको कम पावर इस्तेमाल होना चाहिए, इसका जो कंजम्पशन है पावर का वो हमेशा लो होना चाहिए एक नॉर्मल जो बल्ब होता है उससे। तो इनकैंडेसेंट बल्ब से एलईडी बल्ब का जो पावर है वो हमेशा कंजम्पशन बहुत ही कम होना चाहिए। प्लस हम लोग को ये देखना है कि इसकी लाइफ टाइम कितनी है, किसी भी बल्ब की हम कितनी लाइफ टाइम बना रहे हैं। सपोज हम कोई दस रुपये का एलईडी बल्ब बनाए और वो हमारा दो दिन में ख़राब हो जाए, या आ, इसके बजाय अगर हम सौ रुपये का एलईडी बल्ब बनाए वो दो साल चले, तो कस्टमर को ज़्यादा प्रॉफिट किस में दिखेगा, सौ रुपये के बल्ब में। क्योंकि अगर वो दस रुपये का बल्ब दो साल तक खरीदेगा तो वो हर दो दिन में खरीदते खरीदते उसके लाखों रुपीस खर्च हो जाएंगे। बट अगर वो सौ रुपये का बल्ब खरीद के जाएगा तो दो साल चलेगा। तो इस तरीके से जब हम प्रोडक्ट बनाएंगे तो हम सारे मिनिमम लेवल ऑफ परफॉर्मेंस को देखेंगे, जो कि हमारा कस्टमर बेस बना हुआ है उसके अकॉर्डिंग हम उनको जो उनकी नीड्स हम लोग दे पा रहे हैं कि नहीं। इसी तरीके जो हमारी थर्ड पी है वो है प्लेस। देखिए सबसे पहले हम लोग को ये हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि जो भी हम लोग प्रोडक्ट बना रहे हैं किस प्लेस पे हमको बेचना है। अगर हम ऐसा प्रोडक्ट बना दिए और हमने ये डिसाइड कर लिया कि हमको ये प्रोडक्ट हायर कॉस्ट पे बेचना है और ऐसी जगह बेचना है जहाँ पे लोअर इनकम ग्रुप के लोग रहते हैं, तो वो प्रोडक्ट हमारा कभी नहीं बिकेगा। या अगर हम कोई प्रोडक्ट इंडिया में नहीं बेचना चाहते हैं, फॉरेन कंट्रीज में बेचना चाहते हैं, तो अगर इंडिया से कोई भी प्रोडक्ट एक्सपोर्ट होके जाता है तो उसकी पैकेजिंग हमेशा अच्छी होनी चाहिए, उसकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें जो है हम लोग प्रोडक्ट अपने स्ट्रेटजी में डाल देंगे। जब हम लोग प्लेस के बारे में डिसाइड करेंगे तो प्रोडक्ट में हम लोग ये सारी चीज़ें स्ट्रेटजी में डालेंगे, प्लस प्राइस स्ट्रेटजी में इन सारी चीज़ों को इंक्लूड करेंगे कि जो भी हमारा प्राइस बढ़ रहा है हम लोग उसमें ऐड कर दें। तो प्लेस सबसे ऐसी चीज़ है जिसको डिसाइड करने के बाद ही हम लोग प्राइस, प्रमोशन और हमारा जो प्रोडक्ट है इसको हम लोग डिसाइड कर सकते हैं। तो प्लेस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी प्रोडक्ट को बेचने के लिए। आप लोग ने पहले भी मेरे से जो बातें सुनी उसमें आप लोग को ये समझ में आया होगा कि हम लोग जहाँ पे चीज़ों को बेचते हैं, जैसा देश वैसा भेष, तो जहाँ पे हमको चीज़ें बेचनी है वैसा ही हमको हर एक चीज़ अपनी स्ट्रेटजीज को फॉलो करना पड़ता है। जिस जगह पे हम लोग रहते हैं या जिस जगह पे हम लोग अपना व्यापार करते हैं वहाँ के लोगों के हिसाब से हमको हर चीज़ करनी पड़ती है। उसी के हिसाब से हम लोग प्रमोशन स्ट्रेटजी भी बनाते हैं, उसी के हिसाब से हर चीज़ हम लोग को अपने Marketing Mix में डिफाइन करनी पड़ती है। इसी तरीके से जो फोर्थ पॉइंट है प्रमोशन, जैसे हमने अभी पीछे बात की, जो हमारे थ्री पीस हैं वो जिस तरीके से आपस में रिलेट हो रहे हैं उसी तरीके से प्रमोशन भी हमारा हर एक पीस से रिलेटेड होगा। अगर हमारे पास ज़्यादा प्राइस हमको मिलता है, प्रॉफिट ज़्यादा मिलता है, तो हम लोग अलग-अलग तरीके के प्रमोशन स्ट्रेटजी बना सकते हैं। जो हमारे नॉर्मल प्रमोशन स्ट्रेटजीज कोई भी कंपनी इस्तेमाल करती है, जैसे कि एडवर्टाइजिंग, किसी टीवी में एडवर्टाइजमेंट करेगी, नेट पे एडवर्टाइजमेंट करेगी, फेसबुक, सोशल मीडिया, जिस पे भी उसको एडवर्टाइजमेंट करना है उसके लिए उसको जो भी कॉस्ट लगता है वो उसके प्राइस में आ पा रहा है कि नहीं। इसीलिए word of mouth, word of mouth मैंने अपने सेकंड वीडियो में ही बताया, सेकंड एंड थर्ड वीडियो आप लोग ध्यान से देखिए, आपको मार्केटिंग और इकोनॉमिक्स के काफ़ी जो बेसिक्स है आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगे। तो जब भी कोई कंपनी अपने प्रोडक्ट के बारे में अच्छी तारीफ मार्केट में उतारेगी, अफवाहें फैलाती है, तो उसका भी इस्तेमाल होता है प्रमोशन करने में। इसी तरीके से जब प्रेस रिपोर्ट्स, कोई भी कंपनी कोई भी प्रोडक्ट लॉन्च करती है, जैसे एप्पल ने कोई नया फ़ोन लॉन्च किया तो एक प्रेस रिपोर्ट निकालेगी, उसमें बताया कि हमने प्रोडक्ट लॉन्च किया है। तो ये प्रेस रिपोर्ट इसीलिए निकाली जाती है ताकि जो प्रोडक्ट का लॉन्च हुआ है मार्केट में उसको हम इनिशियली हाई बूस्ट दे सकें, हाई पिकअप दे सकें। कई लोग उस प्रोडक्ट के बारे में उस वक्त जानना चाहते हैं, उसको खरीदना चाहते हैं। तो प्रेस रिपोर्ट भी एक बहुत ही अच्छा तरीका होता है प्रमोशन का। इसी तरीके से होता है इंसेंटिव्स, कमीशंस, अवार्ड्स। आप लोगों ने कई बार देखा होगा, आप कोई भी चीज़ खरीदिए तो आपको कैश बैक मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो इंसेंटिव्स, कमीशन जो है वो हमारे बायर्स को दी जाती है ताकि बार बार वो हमारे प्रोडक्ट को खरीदें और इस तरह का अवार्ड पाके उनको खुशी हो कि हमको इतना कैश बैक मिल गया, इसका इस्तेमाल हम कहीं और भी कर सकते हैं। तो ये जो फोर पीस है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनसे कहीं से भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि फोर पीस क्या है, प्लस जो हमारा एट पी मॉडल उसमें एट पी में क्या क्या आता है, फोर पी का जो फाउंडर है वो कौन था, और Marketing Mix में किस तरीके से ये सारी चीज़ें आपस में रिलेटेड है। कोई भी क्वेश्चन इसमें बन सकता है कि क्या ये सारी चीज़ें आपस में रिलेटेड होती हैं, तो हाँ ये सारी चीज़ें आपस में रिलेटेड होती हैं। कोई भी एक ऐसी स्ट्रेटजी नहीं है जो दूसरे स्ट्रेटजी को बिना देखे बनाई जाती है।
चले तो अब हम लोग समझते हैं Marketing Orientation. देखिए Marketing Orientation कई बुक्स में आपको मार्केट ओरिएंटेशन के वर्ड से भी मिलेगा। मार्केट ओरिएंटेशन और Marketing Orientation एक ही चीज़ है। इसके अंदर फाइव साइकिल्स आती हैं। जब कोई भी बिजनेस किसी भी चीज़ को बनाता है या किसी भी गुड्स को बनाएगा या किसी भी सर्विसेज को बनाएगा, तो जो भी सर्विसेज या गुड्स वो प्रोड्यूस करेगा वो सारी चीज़ें एक साइकिल के तहत चलती हैं। कोई भी बिजनेस में एक साइकिल होगा जिसके तहत वो बिजनेस प्रोडक्शन से लेकर एंड साइकिल, जो एंड यूज़र है, जब तक उसको प्रोडक्ट नहीं मिल जाता, उसके बीच में जितने भी प्रोसेस इन्वॉल्व होंगे उसी को हम लोग कहते हैं Marketing Orientation. Marketing Orientation एक तरीके से पूरी बिजनेस की वो साइकिल होती है जो मार्केट के अकॉर्डिंग चलती है। इसलिए इसको समझने से हम लोग को ये समझ में आता है कि Marketing Orientation में बिजनेस कौन-कौन सी पॉलिसीज को इस्तेमाल करता है और जो हमने पीछे Marketing Mix समझा उसके लिए ही Marketing Orientation का इस्तेमाल किया जाता है। Marketing Mix में जो हमारी फोर पीस हैं, जब भी हम लोग उसके लिए स्ट्रेटजीज बनाते हैं और जो मिक्स स्ट्रेटजीज बनाते हैं, उसके पहले हम लोग जब बिजनेस को रन करते हैं तो हम लोग Marketing Orientation का काम करते हैं। Marketing Mix का इस्तेमाल होता है प्रोडक्ट के सेलिंग और प्रॉफिट के बारे में स्ट्रेटजी बनाने के लिए, और Marketing Orientation का इस्तेमाल होता है बिजनेस को रन करने के लिए। बिजनेस रन होगा तभी तो हम उसकी Marketing Mix स्ट्रेटजी बनाएंगे, तभी तो जो फोर पीस है हम लोग उसको अच्छे से डिफाइन कर सकते हैं। जैसा हमारा Marketing Orientation होगा वैसा ही हमारी Marketing Mix की स्ट्रेटजी बनेगी। तो इसमें जो हमारे फाइव साइकिल्स हैं, जो हमारे पांच ऐसे पिलर्स हैं जो Marketing Orientation या किसी भी बिजनेस के साइकिल में इन्वॉल्व होते हैं, जो पूरे बिजनेस को कंप्लीट करते हैं रन करने के लिए। तो सबसे पहला होता है प्रोडक्शन ओरिएंटेशन। जब कोई कंपनी प्रोडक्शन के हिसाब से मार्केटिंग स्ट्रेटजीज को समझती है, वो किस तरीके से मार्केटिंग करना चाहती है और मार्केट में क्या डिमांड चल रही है, क्या कस्टमर चाह रहे हैं, इन सारी चीज़ों को देखते हुए, मार्केटिंग को देखते हुए प्रोडक्शन करना और प्रोडक्शन को देखते हुए मार्केटिंग करना, इसको कहते हैं प्रोडक्शन ओरिएंटेशन। इसी तरीके से होता है प्रोडक्ट ओरिएंटेशन। प्रोडक्ट ओरिएंटेशन में कंपनीज ये सोचती हैं कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो हमारे कंपटीटर से हमेशा अच्छा होना चाहिए। जब तक हम अपने कंपटीटर से अच्छा प्रोडक्ट नहीं बनाएंगे तब तक हमारा प्रोडक्ट मार्केट में अच्छे तरीके से नहीं चलेगा। प्लस कंपनीज ये देखती हैं कि जो हमारा मार्केट है उसमें किस तरीके के प्रोडक्ट की डिमांड है। इन दोनों चीज़ों को देखने से कंपनी जो है अपने प्रोडक्ट ओरिएंटेशन को डिफाइन करती हैं। फिर जो हमारे थर्ड नंबर पे आता है वो आता है सेल्स ओरिएंटेशन। सेल्स ओरिएंटेशन में कंपनीज मार्केट में किस तरीके से सेल्स करना चाहिए और सेलिंग स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए हमारे प्रोडक्ट की, इसको डिफाइन करती है। ये सारी चीज़ें तब इस्तेमाल में आती है जब हम लोग फोर पीस में प्लेस को डिफाइन करते हैं या प्रमोशन को डिफाइन करते हैं।
तो सेलिंग जो हमारा ओरिएंटेशन है वो Marketing Mix के प्लेस ऑफ प्रमोशन को डिफाइन करने में इस्तेमाल होता है। फिर इस तरीके, इसी तरीके से हमारा आता है सोसाइटल मार्केटिंग। सोसाइटल मार्केटिंग क्या होता है? इसमें हम लोग ये देखते हैं कि सोसाइटी के लॉन्ग रन में क्या हमारा प्रोडक्ट यूज में आता रहेगा, क्या हम कुछ ऐसा बना रहे हैं जो सोसाइटी लंबे समय तक डिमांड में रखेगी। जैसे हमने कोई एक ऐसा प्रोडक्ट बनाया जो अब मार्केट से धीरे-धीरे जा रहा है और जो लोग हैं जो सोसाइटी में बसे हुए हैं वो भी उस तरह का प्रोडक्ट इस्तेमाल करने से अब हिचकते हैं, वो नहीं चाहते कि उनको इस तरीके की चीज़ें इस्तेमाल हो। जैसे अगर हम ऐसी साइकिल्स बनाएं जो बहुत ही स्लो चलती हों, जिसमें हमको ज़्यादा मैनुअली वर्क करना पड़ता हो और उसके जगह पे हमारा जो वर्क है, हमारा कॉस्ट है, दोनों चीज़ हमको एक्स्ट्रा देनी पड़ रही, तो इस तरीके की चीज़ें मार्केट में नहीं चलेंगी। तो सोसाइटी में जिस तरीके की चीज़ें चलने वाली हैं उसके हिसाब से मार्केटिंग को बनाना है, या फिर मार्केट हमेशा उस तरीके से ही काम करता है जिस हिसाब से सोसाइटी काम कर रही है। सोसाइटी में लोग जितने जागरूक रहेंगे मार्केट में उतनी ज़्यादा चीज़ें हम लोग उतार सकते हैं। इसीलिए सोसाइटी में लोगों को जागरूक करने के लिए अलग-अलग जगह पे एडवर्टाइजमेंट चलाया जाता है जो हमारे Marketing Mix के प्रमोशन की स्ट्रेटजी में आ जाएगा। तो सोसाइटल मार्केटिंग एक तरीके से आप लोगों ने समझा होगा कि सोसाइटी के लॉन्ग रन के हिसाब से हमको अपने बिजनेस को चलाना है, ताकि लंबे समय तक ज-, जब तक हम सोसाइटी में सर्वाइव करना चाहते हैं, जितनी भी हमारी एज है या हम अपने अपकमिंग जो जनरेशन अगर उसको अपना बिजनेस ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो हमको सोसाइटी के अप्रोच को समझते हुए काम करना पड़ेगा। इसी तरीके से जो हमारी फिफ्थ होती है वो मार्केट ओरिएंटेशन होता है। मार्केट ओरिएंटेशन में सबसे पहले अपने टारगेट मार्केट को देखा जाता है, किस मार्केट हम लोग टारगेट कर रहे हैं, किस ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं। तो मार्केट ओरिएंटेशन में जब कोई प्रोडक्ट बनाया जाता है, जो प्रो-, हमारा Marketing Mix में जो प्रोडक्ट की स्ट्रेटजी जब बनाई जाएगी तो उसके लिए कौन से फीचर का इस्तेमाल किया जाएगा, मार्केट ओरिएंटेशन फीचर का इस्तेमाल करेंगे जो हमारा मार्केट ओरिएंटेशन के अंदर आएगा। तो मार्केट ओरिएंटेशन हमेशा अपने टारगेट ऑडियंस के कस्टमर नीड्स और उनके सेटिस्फैक्शन को देख के बनाया जाता है, और ये हमारा इस्तेमाल होगा कभी भी जब हम लोग अपना प्रोडक्ट बनाएंगे Marketing Mix में, उसके लिए जो स्ट्रेटजी बनाएंगे उसको बनाने के लिए। तो ये जो सभी पॉइंट्स हैं, 5 पॉइंट्स, इसको हम लोग एक एक करके समझते हुए चल रहे हैं। जो हमारा एक एक पॉइंट है वो किसी भी बिजनेस के साइकिल को कंप्लीट करता है। सबसे पहली पॉइंट जो हमारी है प्रोडक्शन ओरिएंटेशन है। प्रोडक्शन ओरिएंटेशन में हमेशा ऐसे प्रोडक्शन को करने की कोशिश की जाती है जिसमें हमारी एफिशिएंसी भी इंक्रीज हो और कॉस्ट भी हम लोग कम कर सकें। हम ऐसी मशीन्स को लगाएंगे जिससे हम लोग ज़्यादा प्रोड्यूस कर सकें और पर डे में अगर हम लोग ज़्यादा प्रोडक्शन करते हैं तो हमारा जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन वो घट जाता है, प्लस जो हमको सैलरी देनी पड़ती है वो भी हमारी बच जाएगी। अगर हम एक दिन में ज़्यादा प्रोडक्शन करते हैं और उनसे एफिशिएंटली काम ले सकते हैं तो हमको क्या होगा, प्रॉफिट ज़्यादा होगा और हमारा जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो घट जाएगा। तो प्रोडक्शन ओरिएंटेशन हमेशा एफिशिएंसी ऑफ प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए किया जाता है और इससे जब हम लोग अपने प्रोडक्ट के बारे में हम लोग एनालिसिस करते हैं Marketing Mix में, तो हम लोग प्रोडक्ट प्रोडक्शन ओरिएंटेशन का इस्तेमाल करते हैं, अपने कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को घटाने की कोशिश करेंगे ताकि Marketing Mix में अच्छे से अच्छे प्रोडक्ट को हम लोग बना सकें। जो हमारी Marketing Mix की स्ट्रेटजी है उसमें हमारा प्रोडक्ट की स्ट्रेटजी बहुत ही स्ट्रांग हो। इसी तरीके से हमारा होता है प्रोडक्ट ओरिएंटेशन। प्रोडक्ट ओरिएंटेशन में क्या करते हैं, हमेशा ऐसे प्रोडक्ट को बनाने की कोशिश की जाती है जो हमारे कंपटीटर से अच्छा हो। इस बात में हमेशा ध्यान रखा जाता है कि जब भी हमारा कंपटीटर कोई भी नया प्रोडक्ट बनाता है तो हमको हमेशा कोशिश करनी है कि हम उससे अच्छा प्रोडक्ट बना के दे सकें। इसके लिए हमेशा अपने कंपटीटर पर नज़र रखनी होती है। जब भी कंपटीटर कोई भी नया प्रोडक्ट लॉन्च करता है तो कंपनीज को तुरंत ही उसके हिसाब से उससे अच्छा प्रोडक्ट बना के देना जरूरी होता है, नहीं तो जो प्रोडक्ट स्ट्रेटजी है Marketing Mix की वो फेल कर जाती है। इसलिए प्रोडक्ट और प्राइस दोनों जो स्ट्रेटजी है, फिर हमने जो प्राइस रखा है उसमें भी हमारा कोई भी प्रोडक्ट नहीं खरीदेगा। तो प्रोडक्ट और प्राइस दोनों स्ट्रेटजी को हमारा प्रोडक्ट ओरिएंटेशन अफेक्ट करता है। इसलिए प्रोडक्ट ओरिएंटेशन में कंपटीटर्स का जो ध्यान है हमेशा कंपनी रखती है कि वो किस तरीके का प्रोडक्ट बना रहे हैं। नेक्स्ट जो होता है हमारा सेल्स ओरिएंटेशन। सेल्स ओरिएंटेशन में हमेशा ये कोशिश की जाती है, कंपनी ये चाहती है कि हमारे पास जितने भी रिसोर्सेस हैं, जो भी हमारे पास चैनल्स हैं, जो भी हमारे पास रिसोर्सेस हैं, हम अपने सेल्स को उससे बढ़ा सकें। हम किस तरीके से सेल्स को बढ़ा सकते हैं, या तो हम प्रमोशन कर सकते हैं, या तो हम ऐसे प्लेस को चुन सकते हैं, या ऐसा प्राइस दे सकते हैं। तो कंपनी जब प्राइस स्ट्रेटजी बनाएंगी, अपनी प्रमोशन स्ट्रेटजी बनाएंगे या प्लेस स्ट्रेटजी बनाएंगी, तो इन सभी के लिए Marketing Mix के इन स्ट्रेटजीज के लिए उसको अपने सेल्स ओरिएंटेशन पे ध्यान देना होगा। अगर वो अच्छा सेल्स करेगी तभी वो अच्छे प्राइस को भी तय कर सकती है और जिस प्लेस वो बेचना चाहती है वहां पे बेच सकती है। इसी तरीके जो हमारा फोर्थ होता है वो होता है सोसाइटल ओरिएंटेशन। सोसाइटल ओरिएंटेशन में हमेशा सोसाइटी के लॉन्ग रन के इंटरेस्ट को देखा जाता है। हमारा प्रोडक्ट कभी भी सोसाइटी के लॉन्ग रन में फेल नहीं करना चाहिए। ये एक बहुत ही बड़ी चीज़ है, हर एक कंपनी को इस पे ध्यान देना पड़ता है।
फिर इसी तरीके से है हमारा last point, market orientation. Market orientation में डायरेक्टली अपने कस्टमर्स को देखा जाता है, कस्टमर ने हमसे जो डिमांड किया उनको डायरेक्टली दे रहे हैं कि नहीं, प्रेजेंट में इस चीज़ को देखा जाता है, फ्यूचर में नहीं देखा जाता। तो हमारा प्रोडक्ट प्रेजेंट में भी काम करना चाहिए और फ्यूचर में भी काम करना चाहिए। तो जब प्रेजेंट में अच्छा काम करेगा तभी हम फ्यूचर की स्ट्रेटजीज को बना सकते हैं। तो मार्केट ओरिएंटेशन में हमेशा अपनी ऑडियंस को डायरेक्टली देखा जाता है, जो भी ऑडियंस हमसे चाह रहे हम दे पा रहे हैं कि नहीं, बाकी चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है। बट ये सारे साइकिल्स को एक एक करके अच्छे तरीके से फॉलो किया जाता है। जो हमारा सोसाइटल ओरिएंटेशन है उसको भी फ्यूचर के लिए हम लोग अप्रोच करते रहते हैं, देखते रहते हैं कि हम प्रोडक्ट में ऐसा इंप्रूवमेंट कर रहे हैं कि नहीं। प्लस मार्केट ओरिएंटेशन में हमेशा देखते रहते हैं कि हम प्रेजेंट में मार्केट को कैप्चर कर पा रहे हैं कि नहीं। तो ये सारी जो एक साइकिल है इसको हमेशा अच्छे तरीके से रन होने पे ही हम अपने प्रॉपर Marketing Mix की स्ट्रेटजी को बना सकते हैं। चलिए अब हम लोग समझते हैं कि Human Development Report क्या है। देखिए, Human Development Report एक वार्षिक रिपोर्ट है, एक एनुअल रिपोर्ट है जो United Nations Development Programme UNDP हर एक साल निकालता है। नवंबर से दिसंबर के बीच में इसका डाटा आता है। 2021 का भी डाटा दिसंबर तक आ जाएगा। अभी जो हमारे पास डाटा है वो दिसंबर 2020 का है। तो Human Development Report कौन सी संस्था निकालती है? यूएनडीपी। इस बात को आप लोग बिल्कुल ध्यान रखिएगा। ये जो इंडेक्स है ये तीन चीजों पे बेस्ड होता है। इससे हमको ये पता चलता है कि विश्व में कौन सा देश रहने के लिए सबसे अच्छा है। जिस भी कंट्री का Human Development Report अच्छा होगा, अगर वहां पे जाके कोई भी इंसान रहता है तो वहां पे उसको हर एक जो बेसिक फैसिलिटीज है वो मिल जाएंगी। Human Development Report जो तीन चीजों पे बेस्ड है, सबसे पहली चीज आती है लॉन्ग एंड हेल्दी लाइफ। किस देश के लोग ज़्यादा लंबा जीवन जीते हैं। अगर वहाँ पे लोग ज़्यादा लंबा जीवन जीते हैं तो ऑब्वियसली वहाँ पे जो हेल्थ फैसिलिटी है वो अच्छी है और वहाँ का एनवायरनमेंट भी अच्छा है, वहाँ पे पॉल्यूशन भी कम होगा और वहाँ पे डिजीजेस भी कम होती होंगी, क्लीननेस भी अच्छी होगी, सब कुछ अच्छा होगा। तो अगर हेल्दी लाइफ है किसी भी देश की तो ऑब्वियसली वो शो करता है कि उस देश का एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है। नेक्स्ट जो होता है वो एक्सेस टू नॉलेज। किस देश के लोग इजीली स्कूल्स एंड यूनिवर्सिटीज में अच्छी पढ़ाई कर सकते हैं, जो लेवल की पढ़ाई है जो किसी भी वर्ल्ड में कंपटीशन रखने के लिए चाहिए, उसमें कौन सा देश टॉप करता है, उनके एजुकेशन के सेक्टर को लिया जाता है। और इससे ये देखा जाता है कि ह्यूमन जो एक्सेस है नॉलेज के लिए उनको किस तरीके से मिल पा रहा है, जो भी पॉपुलेशन वहाँ पे रहती है वो कितने अच्छे तरीके से पढ़ाई कर रही है, इसके लिए हर एक कंट्री का एजुकेशनल इंडेक्स बनाया जाता है और उसको Human Development Report बनाते वक्त इस्तेमाल किया जाता है। थर्ड जो होता है वो है decent standard of living. Decent standard of living का मतलब है कि कहाँ पे हर एक बेसिक फैसिलिटी, खाने की फैसिलिटी, रहने की facility, plus water and electricity की फैसिलिटी और जो मार्केट्स है वहाँ पे कितने अच्छे हैं, इन सभी चीज़ों को भी देखा जाता है। और किस तरीके से किसी कम किसी भी कंट्री का जो मार्केट है वो काम करता है उसको भी देखते हैं। प्लस वहाँ के लोगों की जो पर कैपिटा इनकम है, पर कैपिटा इनकम अगर लोगों की अच्छी होती है तो उस देश में आप जाके रह सकते हैं, वहाँ पे आपको ईजिली जॉब वगैरह सब कुछ मिल जाएगी। इसलिए पर कैपिटा इनकम को देखा जाता है। इंडिया में भी अगर हम लोग पर कैपिटा इनकम की बात करें तो बहुत ही कम है, इसलिए Human Development Report में इंडिया बहुत ही पीछे चला जाता है। हेल्थ फैसिलिटीज़ भी इंडिया में बहुत ही कम है, एजुकेशनल फैसिलिटीज़ इंडिया में काफ़ी हैं, लोग यहाँ के ईजिली शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं, बट हेल्थ और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में हम लोग बहुत ही पीछे हैं। आज के समय में भी हम लोग ऐसी बेसिक फैसिलिटीज़ भी लोगों को नहीं दे पाते हैं जो एक नॉर्मल जीवन जीने के लिए चाहिए। तो इंडिया की इसमें किस तरीके की रैंक है और इंडिया क्या अभी तक अचीव कर पाया है, इन सभी चीज़ों को हम लोग समझते हैं। देखिए, अगर हम लोग इंडिया की बात करें, ये 2020 का डाटा है, 189 कंट्रीज में से इंडिया की रैंक 131 पोजीशन पे है। तो इंडिया के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। अगर हम लोग अपने डेवलपमेंट के बारे में बहुत ही बातें करते हैं, हम लोग को अपने एच डी I index को हमेशा देखना चाहिए। हम अपने लोगों को बेसिक फैसिलिटीज़ भी नहीं दे पा रहे हैं। आज भी इंडिया में बहुत ही ज़्यादा गरीबी है और इसके कारण हमारा जो एच डी I index है इंडिया का बहुत ही पीछे है। और अगर हम लोग 2019 में बात करें तो इंडिया 129th position पे था और 2020 में इंडिया दो पोजीशन और पीछे चला गया, 131 पोजीशन पे पहुंच गया। तो इंडिया और पीछे जा रहा है। अगर 2019 और 20 में हम लोग देखें और 2021 का डाटा अभी आने वाला है, देखना है कि इंडिया में कुछ इंप्रूवमेंट हुआ है कि नहीं। और बिल्कुल ये फैक्ट है कि कोरोना के बाद तो और भी हमारा एच डी I index पीछे ही जाने के चांसेस है और भी ज़्यादा गरीबी और एक्सेस टू नॉलेज जो है हमारा धीरे धीरे घटता ही जा रहा है। तो इसके कारण एच डी I index के कारण इंडिया को विश्व में बहुत ज़्यादा बेइज्जती फील करनी पड़ती है। बहुत सी कंट्रीज जो है वो इंडिया को जीने के लिए या रहने के लिए अच्छी जगह नहीं मानते हैं और हम लोग को इस पे हमेशा ध्यान देना चाहिए कि हम अपने एच डी I index को कैसे बढ़ा सकते हैं। और अगर हम लोग बात करें एच डी I index की शुरुआत किसने की थी, तो पाकिस्तान के इकोनॉमिस्ट महबूब उल हक, इन्होंने 1990 में एसडीआई इंडेक्स निकाला था और सबसे पहली जो रिपोर्ट निकाली गई थी एसडीआई इंडेक्स की, उसमें महबूब उल हक ने इंडिया के इकोनॉमिस्ट अमर्त्य सेन का साथ लेकर पहली रिपोर्ट निकाली थी। मतलब इंडिया के बिना ये रिपोर्ट पहली रिपोर्ट नहीं बनी थी। पाकिस्तान के इकोनॉमिक्स ने इस इंडेक्स को बनाया है। इस इंडेक्स को बनाने में इंडियन इकोनॉमिस्ट अमर्त्य सेन का हाथ नहीं था, बट फर्स्ट रिपोर्ट निकालने में हमारे अमर्त्य सेन जी का हाथ था। और अमर्त्य सेन जी के बारे में क्वेश्चन और आता है कि अमर्त्य सेन जी को नोबेल प्राइज मिला है और किस चीज के लिए मिला है। तो सभी लोग याद रखिए, इंडियन इकोनॉमिस्ट अमर्त्य सेन को 1998 में वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए नोबेल प्राइज मिला है। इकोनॉमिक्स में क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, इस बात को आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। चलिए अब हम लोग बात करते हैं Poverty in India, देश की जो गरीबी है उससे रिलेटेड जो हमारे फैक्ट हैं, इकोनॉमिक्स में इससे ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Poverty in India हर एक एग्जाम के लिए बहुत ही फेवरेट टॉपिक है, चाहे वो एसएससी हो, रेलवे हो या कोई भी एग्जाम जहाँ पे इकोनॉमिक्स पूछा जाता है वहाँ पे Poverty in India से जरूर एक न एक क्वेश्चन जरूर पूछते हैं, क्योंकि ये देश की सबसे बड़ी समस्या है और इसको मिटाना किसी भी गवर्नमेंट के लिए इतना आसान नहीं है। अगर गरीबी को मिटाना है तो गवर्नमेंट को एक सस्टेनेबल और लॉन्ग टर्म प्लान लेके आना पड़ेगा। तो अगर सबसे पहले हम लोग बात करें पावर्टी की स्टडी इंडिया में किसने की थी, तो ये इनका नाम जाता है दादा भाई नौरोजी जी को। दादा भाई नौरोजी जी को grand old man of India का खिताब मिला है। जिस तरीके से गांधी जी को महात्मा की उपाधि मिली है, उसी तरीके से दादा भाई नौरोजी जी को grand old man of India का खिताब मिला है। दादा भाई नौरोजी जी ने सबसे पहले पॉवर्टी की स्टडी की, देश में कितनी ज़्यादा गरीबी है, और इसके ऊपर एक किताब भी लिखी है। उस किताब का नाम है poverty and un British rule in India. इसको भी आप लोग याद रखिएगा, क्वेश्चंस आते हैं। Poverty and un British rule in India book किसने लिखा है, तो दादा भाई नौरोजी उसका आंसर होगा। फिर अगर हम लोग बात करें कि इंडिपेंडेंट इंडिया के बाद सबसे पहली बार किस वक्त गरीबी का आकलन करने का सबसे पहला स्टेप लिया गया, तो ये लिया गया था 1962 में। दादा भाई नौरोजी जी ने 1870 में काम किया था और लगभग उनके 92 इयर्स के बाद 92 इयर्स के बाद दोबारा देश की गरीबी जांचने का या गरीबी पता करने का जो स्टेप है इंडिपेंडेंट इंडिया में लिया गया 1962 में। प्लानिंग कमीशन और नीति आयोग, देखिए सबसे पहले जब देश आज़ाद हुआ था तो देश के लिए जो भी नीतियां बनती थी वो प्लानिंग कमीशन बनाता था।
जितने भी हमारे 12 पंचवर्षीय योजनाएं हैं, जो हमारे 12 पंचवर्षीय योजनाएं हैं, जो आने वाले लेक्चर्स में मैं बताऊंगा, तो प्लानिंग कमीशन क्या है, प्लस जितने भी हमारे पंचवर्षीय योजनाएं हैं उनसे भी क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। इन सभी को आने वाले लेक्चर्स में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आपको ये समझना है कि जो गरीबी का सबसे पहला आकलन स्टार्ट किया गया था 1962 में, वो प्लानिंग कमीशन ने स्टार्ट किया था। अभी प्लानिंग कमीशन को डिसॉल्व करके नीति आयोग बना दिया गया है। नीति आयोग और प्लानिंग कमीशन, ये दोनों चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल आप लोगों को इस बात को ध्यान रखना है, गरीबी का सबसे पहला आकलन प्लानिंग कमीशन ने किया था। ये एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है 1962 में। अब देखिए, अगर हम लोग बात करें भारत में इनकम का जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये कैसे निकाला जाता है, किस तरीके से देखते हैं, कोई ऐसी स्टडी की जाती है जिससे हम लोग को पता चलना चाहिए कि कितने इनकम पे कितनी पॉपुलेशन हमारी आती है। तो इसके लिए एक ग्राफ बनाया जाता है जिसको बोलते हैं लॉरेंज कर्व। लॉरेंज कर्व में एक तरफ हमारा जो क्यूमुलेटिव इनकम है, जो हाईएस्ट इनकम हम मान के चलते हैं कि इंडिया में लोगों की है, एक तरफ उसको ले लेते हैं। सपोज हमने 100 करोड़ ले लिया और एक तरफ हम टोटल पॉपुलेशन को ले लेंगे। जिस हर एक पॉइंट को हम मार्क करते जाएंगे, जितने पॉपुलेशन पे जितनी इनकम हम लोग ऑन एन एवरेज निकाल रहे हैं उतने पॉपुलेशन को हम उस तरीके से मार्क करते जाते हैं। आप सेकंड इमेज में देख भी सकते हैं लॉरेंज कर्व किस तरीके से बनाया गया है। देखिए, ये जो नीचे रेड लाइन है ये लाइन ऑफ इक्विटी के नीचे है। अगर ये लॉरेंज कर्व बिल्कुल स्ट्रेट आता है तो सभी लोगों के पास जिस तरीके से हमारा प्रोपोर्शन बढ़ता है पॉपुलेशन का, उसी तरीके से उनकी इनकम बढ़ जाती है। मतलब लगभग इक्वल इनकम सबके पास होती है। बट अगर ये कर्व नीचे आ रहा है तो इसको हम लोग बोलते हैं कि हमारे देश में गरीबी और इनकम का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो प्रॉपर नहीं है। तो लॉरेंज कर्व इसीलिए बनाया जाता है ताकि लोगों का इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन हम लोग समझ सकें। गरीबी के आकलन में लॉरेंज कर्व का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। एसएससी के एग्जाम से कई बार इस चीज़ को पूछा जा चुका है। आपके dfccil के एग्जाम में भी इकोनॉमिक्स में क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जा सकता है, आप लोग इसको ध्यान रखिए। लॉरेंज कर्व से हम लोग गरीबी का आकलन करने के लिए इनकम डिस्ट्रीब्यूशन को निकालते हैं। फिर इसमें आती है जब हमने लॉरेंज कर्व से इनकम डिस्ट्रीब्यूशन को निकाला, फिर हमने देखा कि हमारे जो बेसिक सबसे कम इनकम प्लानिंग कमीशन ने तय की है। प्लानिंग कमीशन या नीति आयोग आज के समय में कोई भी हमारी जो कमेटी होती है, जो एक्सपर्ट कमेटी होती है, वो कुछ पैरामीटर्स देती है प्लानिंग कमीशन को, जिसके हिसाब से हम लोग मानते हैं कि इस इतने पैसे कमाने पर शहर में और गांव में कोई भी इंसान गरीब होगा अगर इससे नीचे पैसे कमाता है तो। इस चीज़ का जो ध्यान है वो प्लानिंग कमीशन हर 10 साल में रखती है। अब जो अगला आएगा वो नीति आयोग करेगा। तो प्लानिंग कमीशन ने 2011-12 में जो डाटा रिलीज किया था उसके आधार पे जो हमारे देश में सबसे गरीब लोगों की जो जनसंख्या है उसको एक मंथली इनकम के बेस पे निकाला था। अगर कोई भी पर्सन शहर में रहता है और अगर पांच फैमिली है, उसके पांच मेंबर हैं एक फैमिली में, और अगर वो सात हज़ार पैंतीस रुपये कमाता है तो उसको गरीब नहीं माना जाएगा। बट अगर उसके नीचे वो एक रुपये भी कमाता है, सात हज़ार चौंतीस रुपये भी अगर वो कमाता है तो उसको देश की गरीबों की संख्या में गिना जाएगा। इसी तरीके से अगर कोई गांव में पांच मेंबर की फैमिली है किसी की, और अगर पूरे फैमिली की इनकम चार हज़ार सात सौ साठ रुपये से कम है तो वो लोग गरीब हो जाएंगे, और चार हज़ार सात सौ साठ रुपये ज़्यादा है तो वो लोग को गरीब नहीं माना जाएगा। अगर रियलिस्टिक वे में सोचें तो क्या महीने में पाँच हज़ार कमाने वाला इंसान क्या ढंग से अपने जी ज़िंदगी को जी सकता है? तो बिल्कुल नहीं। जिसकी पाँच मेंबर की फैमिली हो, पाँच हज़ार रुपये कमाता हो, तो दो से तीन चार हज़ार रुपये तो उसके खाने में ही लग जाते हैं। बट देश की जो डिफिनीशन है गरीबों की जनसंख्या कम करने के लिए, उनकी संख्या देश में कम दिखाई जाए, इसलिए इतने कम सैलरी को, इतने कम इनकम को लिया गया है, जो कि बिल्कुल गलत है। ये एक तरीके से इम्प्रॉपर वे है गरीबी को डिफाइन करने का, और ये एक तरीके का सभी लोग समझते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ डाटा को छुपाने की कोशिश की जाती है। ये दोनों फैक्ट जो हैं इनकम की, रूरल और अर्बन, ये दोनों आपको याद रखने हैं। ऑल इंडिया पॉवर्टी लाइन इसी तरीके से डिफाइन की जाती है। इन दोनों इनकम के नीचे जो भी लोग आते हैं उन सबको बिलो पॉवर्टी लाइन घोष-, में घोषित किया जाता है। बिलो पॉवर्टी लाइन वालों को हर कई सारी फैसिलिटीज़ दी जाती हैं, जिनमें उस, उनको राशन वगैरह ज़्यादा दिया जाता है और बहुत सारी चीज़ें बिलो पॉवर्टी लाइन के अंदर गवर्नमेंट उनको देती है, जैसे कंबल वगैरह देती है, फिर तेल वगैरह उनको प्रॉपरली मिलता है, प्लस खाने के लिए उनको और भी कुछ ऐसी चीज़ें मिलती है, इसमें प्रोटीन्स होता है। तो इस तरीके की चीज़ें सिर्फ और सिर्फ उनके इनकम को देख के दी जाती है, ताकि जो ज़्यादा से ज़्यादा जनसंख्या है वो देश के ज़िंदा रह सके। जब जनसंख्या ज़िंदा रहेगी तभी देश में प्रोग्रेस की चांसेस होती हैं, लोग काम करेंगे। जब तक लोग ज़िंदा ही नहीं रहेंगे तो आगे चल के वो काम क्या करेंगे? कभी भी वो लेबरर भी नहीं बन सकते, कभी भी कुछ भी ऐसा नहीं कर सकते। इसीलिए गवर्नमेंट इन चीज़ों का ध्यान रखती है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा गरीबों को इस तरह की फैसिलिटीज़ दी जा सके कि सिर्फ वो ज़िंदा रह सकें।
अगर हम लोग बात करें कि विश्व में गरीबी का आकलन कौन करता है, तो यूएनडीपी, जो अभी हम लोग ने पीछे बात की यूएनडीपी एसडीआई इंडेक्स को निकालता है, तो गरीबी का आकलन भी यूएनडीपी ही करता है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। और इंडिया में जैसे अभी हम लोग ने पीछे बात की 1962 में सबसे पहले प्लानिंग कमीशन ने गरीबी का आकलन किया था। तो अगर इंडिया में अगर हम लोग बात करें तो प्लानिंग कमीशन ही करता था, और अब आने वाले समय में नीति आयोग अपनी रिपोर्ट्स निकालेगा। ये जो भी प्लानिंग कमीशन पैरामीटर सेट करते हैं पॉवर्टी की, ये कुछ एक्सपर्ट कमिटीज जो प्लानिंग कमीशन के लिए बनाई जाती हैं वो कुछ ऐसे पैरामीटर्स देती हैं जिनके आधार पर प्लानिंग कमीशन ऐसी रिपोर्ट्स को निकालता है। जैसे अगर हम लोग लेटेस्ट में बात करें तो रंगराजन कमेटी ने हेड काउंट रेशियो का कॉन्सेप्ट दिया था। हेड काउंट रेशियो क्या है कि आप टोटल पॉपुलेशन गरीबों की निकालिए और टोटल जो हमारे देश की पॉपुलेशन है उससे डिवाइड करिए, जो भी आता है वो हमारा हेड काउंट रेशियो होगा। तो अगर हमारी वन थर्ड, जो हम अधिकतर बात करते हैं कि वन थर्ड हमारी पॉपुलेशन आज भी गरीबी रेखा के नीचे है, तो ये डाटा आया कहाँ से? ये डाटा आया रंगराजन कमेटी के 2011-12 की रिपोर्ट में। रंगराजन कमेटी ने हेड काउंट रेशियो में ये डिफाइन किया कि 29.50% लोग इंडिया में आज भी गरीब हैं। वर्ल्ड बैंक जो है, वर्ल्ड बैंक की जो रिपोर्ट आती है उसमें 21.2% लोग इंडिया में गरीब हैं। बट रंगराजन कमेटी ने जो पैरामीटर सेट किए थे गरीबी के लिए, उसमें कुछ और भी इनकम ग्रुप को बढ़ा दिया गया था, जिसके वजह से क्या हुआ कि गरीबों की संख्या बढ़ गई। अगर हम कम इनकम को रखेंगे कि सपोज हमने हजार रुपए रखा कि इससे कम कमाने वाले लोग गरीब होंगे तो हमारी कम पॉपुलेशन आएगी। बट रंगराजन कमेटी में जो लोवेस्ट इनकम है जिसको गरीबी के आकलन के लिए रखा गया था वो ज़्यादा रखा गया था। अभी जो हम लोग ने पीछे बात की चार हज़ार और सात हज़ार रुपये जो है वो रंगराजन कमेटी का ही रिपोर्ट है। पांच मेंबर की फैमिली के लिए मंथली इनकम जो हम लोग ने रूरल और अर्बन दोनों की बात की वो रंगराजन कमेटी के अनुसार है। तो अब रंगराजन कमेटी के अनुसार 29.2% लोग इंडिया में गरीब है, 29.50%। तो ये लगभग वन थर्ड के आसपास है। इसीलिए कहा जाता है आज भी देश में वन थर्ड जो हमारी आबादी है वो गरीबी रेखा के नीचे जीती है। I hope इस बात को आप लोग समझे होंगे। हेड काउंट रेशियो जो है वो रंगराजन कमेटी के रिपोर्ट से आया है। और एक क्वेश्चन इसमें और आता है कि सुरेश तेंदुलकर कमेटी किससे रिलेटेड है। अधिकतर एग्जाम्स में पूछते हैं कि सुरेश तेंदुलकर कमेटी किससे रिलेटेड है, तो आप लोग ये पता होना चाहिए कि पॉवर्टी का आकलन देने के लिए सुरेश तेंदुलकर कमेटी बनी थी और इसने भी 21.9% लोगों को देश में गरीब बताया था, जितना कि वर्ल्ड बैंक 2011 में बताया है 21.92%। तो इस सभी बातों का आप लोग ध्यान रखना है। तेंदुलकर कमेटी की जो रिपोर्ट है और रंगराजन कमेटी की रिपोर्ट, ये सभी बातों का आप लोग ध्यान रखें।
Poverty से इसी तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। Thank you for watching my video. इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी आपको डाउट आता है, कोई भी बातें समझ में नहीं आती है, तो आप कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पर हमसे पूछ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you for watching. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।